සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි।
ये आपको एक बड़ी मजेदार बात सुनाता हूँ भाषणों की, क्योंकि भाषण जिंदगी में बहुत लोग सुनते हैं और जो भाषण देते हैं उनको बड़ा एक्सपीरियंस होता है। तो मैं तो भाषण देता भी हूँ और सुनता भी हूँ और फिर मैंने भाषण देने बंद कर दिए। तो एक बड़े जोश से भाषण देने वाला आया और उसने कहा, तुम सारे के सारे निकम्मे हो, तुम्हारा सारा का सारा ऐसा है, बाबा साहब का तुमने माल खा लिया, बाबा साहब का तुमने ये के लिया और तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। उसने खूब जितने भी लोग थे वहां सुनने वाले, खूब उनको कहा और लोगों ने खूब तालियां बजाई, बहुत बढ़िया भाषण दिया, बहुत बढ़िया भाषण दिया। तो बहुत कोसने और बहुत बढ़िया भाषण की जब ताली बजी तो फिर मेरा नंबर आया। तो मैंने उनसे ये कहा, मैंने कहा भाई तुम सारे तो यहाँ आए हो, तुम तो मीटिंग में आए हो, घर से निकल के आए हो, तुम तो बाबा साहब का हक अदा कर रहे हो। ये जो बात इस व्यक्ति ने कही थी ये तो उनके लिए कही थी जो व्यक्ति यहाँ आए नहीं, और तुमने सुन के ताली बजा दी। तो मुझे ये बात समझ में नहीं आई कि निकम्मे तुम हो या जो निकम्मे जो हैं उनके ऊपर तालियां बजाई, ये तालियां बजी किस लिए? क्या तुमने अपने निकम्मे होने पर ताली बजाई? तो बोले जी बात समझ में नहीं आई हमारे, तो हमने तो ताली बजा दी क्योंकि इन्होंने बड़ी बात कही कि जी सारा माल बाबा साहब का खा गए, हमारा ये होने वाला है वो होने वाला है, बड़ा कहा। तो फिर मैंने उनको समझाया कि देखो भाई, जो इस मीटिंग में आए हुए लोग हैं वो निकम्मे नहीं हैं, वो कम्मे लोग हैं। और जिस व्यक्ति ने ये कहा है उसका रोष है, क्योंकि वो व्यक्ति बहुत दूर का देख रहा है, समझ रहा है और बात नहीं बनी, तो उसने अपना रोष प्रकट किया है। तो आप ताली बजाने की बजाय उस व्यक्ति को ये आश्वासन दो कि हम ज्यादा काम करेंगे और आप भी ज्यादा काम करो ताकि ज्यादा लोग आए। ताली बजा के क्यों खामे खा उसको हौसला अफजाई कर रहे हो? उसको प्रॉमिस करो, उसको वायदा करो कि भाई छुट्टनलाल समण साहब, आपका जो ये रोष है, ये रोष हमारे लिए नहीं है, 219 जो लोग बैठे हुए हैं उनके लिए नहीं है, मगर 219 लोगों का ये वायदा है कि हम आपकी बात को समझ गए हैं और हम ज्यादा काम करेंगे ताकि लोग निकल के ज्यादा आए और ज्यादा हमारा काम चले और जल्दी समण संघ का काम पूरा हो। तब तो उनके भाषण का, मार्मिक भाषण का फायदा है। और खाली ताली बजा दिया, ये लोग बड़े निकम्मे हैं, बहुत बढ़िया कहा, आप बहुत बढ़िया बोले, दिल से बोले, तारीफ हो गई, एक ने तारीफ की दूसरे ने ले ली, मगर काम नहीं हुआ, तो फिर काम नहीं होता। तो अधिकतर भाषणों में हमारे लोग उन लोगों को खूब कोसते हैं जो लोग नहीं आते, जो बाबा साहब का काम नहीं करते, जिनको समझ नहीं है, जिनको दूर दूर की जानकारी नहीं है। और जो बैठे हुए लोग हैं, क्योंकि वो भी इसी को देखते हैं तो वो उस पर तालियां बजा देते हैं और बात को खत्म हो जाती है। आपने कहा और हमने ताली बजाई, बस लेन देन हो गया, बात खत्म। भाई लेन देन हो के बात खत्म होती तो हमारी ये हालत नहीं होती। लेन देन देके बात खत्म नहीं हो रही है, बात खत्म होती है उस समस्या का समाधान ढूँढने से कि समाधान क्या है उस समस्या का, कि वो जो लोग जिनसे हम प्रताड़ित हैं, अपने ही लोगों से जिनसे हम परेशान हैं, दुनिया में ऐसी कोई बात नहीं है जिसका हल ना हो, जिसका सॉल्यूशन ना हो, जिस प्रश्न का कोई हल ना हो, ऐसा कोई प्रश्न नहीं है। कोई अप्राकृतिक प्रश्न है तो अलग बात है, तो छोटी छोटी समस्या है। मनुष्य है तो मनुष्य ना समझे तो उसको समझाया जा सकता है, जाया जा सकता है, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार नहीं, लगातार प्रयास किया जा सकता है और उसके बहुत सारे तरीके हैं। मेरे पास में कई बार फोन आते हैं, एक बार फोन जो अधिकतर आते हैं वो बहुत बड़े बड़े अफसरों के भी आते हैं। तो एक अफसर का फोन आया तो फोन नंबर कहीं ना कहीं से मिल जाता है, तो उनके दिमाग में ऐसी छवि आ रही है कि मैं वीडियो बनाता हूं, मैं यहाँ कंसेप्ट देता हूं, या वीडियो मेरा जाता है, या कोई पूछता होगा कि भाई वहां पे किससे बात करें, तो कहते जी Sudhir Raj Singh से बात कर लो। तो नंबर वंबर लेके बात की, तो उसने फोन पे, अभी लेटेस्ट फोन एक दो दिन का, तो कहता है जी कि मैं फलाना फलाना आदमी हूँ, फलानी बड़ी पोस्ट पे था, बहुत बड़ी पोस्ट पे, मैं वहां से रिटायर हो गया। यही नहीं रुका वो, फिर वो कहता है जी मेरा जो एक बच्चा है वो और भी बड़ी पोस्ट पे है, फलाने कैडर में है, एक मेरी बेटी है वो फलाने पोस्ट पे है, मेरा दामाद इधर है, मेरा साला इधर है, मेरी साली उधर है, और सारे class one, class super class one post पे। और उसकी बात में <clears throat> बड़ी खनक और बड़ी चमक, रिटायर्ड है मगर वो जो, जो खनक है, जो अफसरी की खनक है, वो कहीं गई नहीं है। मैं सुनता रहा। फिर वो बात करने के बाद में कहना जी कि मैं समण संघ से जुड़ना चाहता हूं। तो मैंने कहा जी जुड़ो, अच्छी बात है, समण संघ तो सबका है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या है इसमें, कैसे जुड़ते हैं जी, क्या करना है? मैंने कहा जी जमीन पे बैठना पड़ेगा, अपनी छह रोटी लेके आनी पड़ेंगी, पैसा कोई लेगा नहीं, पद कोई है नहीं, पोस्ट कोई है नहीं, और जो व्यक्ति जब जुड़ता है उसकी सीनियरिटी तब से ही मानी जाती है। आप अब जुड़ोगे तो आपकी सीनियरिटी अभी है। और कोई यहाँ पे पैरासूट वाला मामला है नहीं, क्योंकि यहाँ पोस्ट ही नहीं है तो पैरासूट भी क्या करेगा। यहाँ तो हमारे यहाँ तो पैरासूट भी बेकार है, कोई जंप करके आगे पीछे जा नहीं सकता, क्योंकि आगे पीछे कोई जगह नहीं है तो जाएगा कहाँ। और काम क्या है, हम कभी जिंदगी में राजनीति में जाएंगे नहीं, हम यही सामाजिक काम करेंगे और पूरा संघ है और एक ही काम है हमारा, जुड़ना जोड़ना। तो आपको लोगों को फोन करना पड़ेगा, लोगों को जोड़ना पड़ेगा। आप बड़े अफसर हो तो आप बड़े अफसरों को जोड़ना, आपके बेटा बेटी, साला साली, जीजा जीजा साली, जो भी भतीजे भाई हैं, बड़े बड़े अफसर हैं, तो आप ज्यादा काम कर लोगे।
तो उसने कहा तो काम करना पड़ेगा तो उसकी आवाज़ थोड़ी सी कम हुई। अब वो थोड़ा सा धौंस झपट पे आ गया। मेरा फलाना मंत्री, मेरा ये मंत्री, मैंने वहाँ ये किया, वो किया, मैंने सुना। फिर मैंने कहा, भाई, ये तो जो पोस्ट है, जो बाबा साहब ने इसको पोस्ट दिया, उसका आतंकवाद फैला रहा है। ये तो एक तरह से आतंकवादी हो गया, ये तो बहुत ज़्यादा फायरिंग कर रहा है, कभी अफसरों की, कभी बेटे की, कभी इसकी, कभी उसकी। तो फिर मैंने उसको जो समण संघ में जो बड़े बड़े अफसर जुड़े हुए हैं, जो साइलेंट रूप से पहले से भी हैं, कुछ परिचित हैं, कुछ नहीं, मैंने उनके कुछ नाम पते बता दिए। वो उनका जूनियर था, मुझे पता था तो वो थोड़ी सी उसकी फायरिंग कम हुई। फिर उसने मेरा नाम पता पूछा तो नाम पता तो मेरा साधारण है, मेरे पास कोई इतना बड़ा पोस्ट वोस्ट तो है नहीं और ना ही मेरे पास कोई, मैं कोई कहीं का मिनिस्टर हूँ, ना ही मेरे पास इतना कुछ ऐसा दबदबा है तो सिंपल सा मेरा तो मेरा नाम देख के उसने सोचा ये तो साधारण आदमी है, इससे क्या बात करी? तो उसे बात करने पर पछतावा हुआ, कहाँ उसने साधारण बात, आदमी से बात की। मैं तो सोचा था कि कोई बहुत बड़ा इंटरनेशनल लेवल का नेता होगा तो मेरी बात बन जाएगी। और वो फिर उसने मेरे ख्याल में जय भीम की नहीं, क्योंकि उसने पहले भी जय भीम नहीं की, उसने बाद में जय भीम नहीं की और वो चला गया। ऐसे बहुत केस आते हैं। मैं उस व्यक्ति को आईना दिखा सकता था, बता सकता था, मगर अपने ही समाज का है, इसलिए आईना दिखाया नहीं, उसको समझाया नहीं। मगर ये समस्या आ रही है क्योंकि जो ज़्यादा लोग जानकार हैं, जिनके ज़्यादा संबंध हैं, जो बहुत बड़े बड़े पोस्टों पे हैं और जो बाबा साहब की कृपा से बहुत ज़्यादा अच्छी पोजीशन में हैं, उनको कंसेप्ट इसलिए तो समझ में आता है कि यहाँ लोग इकट्ठे हो रहे हैं तो हमारी कुछ बात बन जाए। मैं रिटायर्ड पर्सन हूँ तो मुझे कहीं कोई पोस्ट वोस्ट मिल जाए, कहीं मेरा कोई चुनाव वुनाव का काम हो जाए तो उनको और ऊपर जाना है संगठन की पीठ पर पैर रख कर, संगठन के सर पर पैर रख कर, संघ के सर पर पैर रख कर लोग जो इकट्ठे हुए हैं उनके ऊपर जंप करने में। अच्छा हमें कोई ऐतराज नहीं है, कोई व्यक्ति संघ में आता है और वो संघ में काम करता है और कल को वो राजनीतिक पार्टी में चला जाता है, हम राजनीतिक पार्टी में नहीं जाएँगे, संघ राजनीतिक पार्टी में नहीं जाएगा, किसी व्यक्ति को जाना चाहे तो जा सकता है, ये ऑप्शन खुला है। मगर यहाँ पद नहीं है, पोस्ट नहीं है तो फिर भी मेहनत करनी पड़ेगी ना, क्योंकि यहाँ कोई पद पोस्ट तो है नहीं। तो जाके किसी राजनीतिक पार्टी में क्या कहेगा, मैं समण संघ में इतना बड़ा अधिकारी था, तो कहेगा भाई समण संघ में तो कोई पद होता नहीं, तू काय का पदाधिकारी था, काय का अधिकारी था, तो उसकी बात पकड़ी जाएगी। तो समण संघ में तो सब साधारण है, तो साधारण आदमी को अपनी पार्टी में कौन लेगा, यहाँ कोई पद पोस्ट तो है नहीं। तो वो समझ गया कि यहाँ उसकी दाल करने वाली है नहीं। तो आईना दिखाना ऐसे लोगों के लिए बड़ा आवश्यक है। और आईने के लिए सिर्फ़ इतना ही कहना है कि आपके पिताजी क्या थे। वो अपने पिताजी को बताएगा, कुछ ना कुछ सरकारी कर्मचारी रहे होंगे। तो जो सुपर क्लास वन लोग होते हैं उनके पिताजी अधिकतर सरकारी कर्मचारी रहे हैं और उन्होंने अपने सरकारी कर्मचारी होने के फायदे से अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया आगे। फिर पूछो भाई आपके दादा क्या थे, बस जैसे ही आप उनके दादा का नाम पूछोगे उनका पारा नीचे आ जाएगा। जो चढ़ा हुआ उनका स्टाइल है और जो उनका आतंकवाद चढ़ा हुआ है, जो हमें अफसरी का वो आतंकवाद झाड़ते हैं, वो खत्म हो जाता है। क्योंकि दादा या तो मजदूर होगा या दादा कहीं बेगार करता होगा, या दादा किसी की कोई हुक्म बजारी करता होगा छोटी मोटी या कोई छोटा मोटा सामान बेचता होगा, या बहुत कोई छोटी मोटी अंग्रेज़ों के समय की कोई छोटी मोटी चाकरी होगी। इससे ज़्यादा दादा के पास कुछ नहीं है। ये जितने दादा हैं, सारे दादाओं की यही पोषण है। किसी का भी दादा उठा लेना। ये दादा जितने भी हैं, सब ज़मीन पर थे, ज़मीन पर लेटे हुए थे। तो इनसे पूछो कि भाई, आप इतने बड़े विद्वान हो गए, इतने बड़े सुपर अधिकारी हो गए, सुपर अफसर हो गए, आपके बेटा बेटी इतने बड़े बड़े अफसर हो गए तो भाई आपके दादा तो अफसर कोई चाकरी वाकरी कुछ था नहीं, ना पढ़े लिखे, ये क्या बात हुई? तो इसका जवाब वो जानते हैं मगर देंगे नहीं, मगर मैं इसका जवाब आपको देता हूँ क्योंकि आपको फ़ील्ड में जो ऐसे लोग मिले तो उनको पोलाइटली पोलाइटली पूछना है क्योंकि लोग हमारे ही हैं वो, उनको आईना दिखाना है मगर ज़्यादा भयंकर आईना नहीं दिखाना है, सिंपल तरीके से। तो उनको बताना कि तुम्हारे दादा जिस समय थे उस समय वो बाबा साहब के साथ में संघर्ष कर रहे थे और बाबा साहब उनके लिए लड़ रहे थे। क्योंकि उस समय तक नौकरी के मौके नहीं थे, उस समय तक बाबा साहब अपनी क्रांति पूरी नहीं कर पाए, उस समय तक संविधान नहीं बना, उस समय तक विषम विधान चलता था, उस समय तक वो चीज़ें चलती थी जिससे हम गुलाम बने हैं, उस समय तक मौके नहीं मिले, उस समय तक पढ़ने के लिए मौके नहीं, कोई पढ़ाता नहीं था, स्कूल में एडमिशन नहीं मिलता था, भगा देते थे, स्कूल में एडमिशन वाले को पीटते थे। कल एक कहानी बताई थी कि कैसे जो हमारे दीना भाना जी हैं, खाली उनके पिताजी भैंस ले आए तो भैंस भी वापस करा दी, यानी भैंस भी रखने अलाउ नहीं किया उनको। तो उनको सारी स्टोरी जब आप बताएँगे तो उनको समझ में आ जाएगा कि यहाँ किसी का भी दादा कोई क्लास वन सुपर अफसर नहीं था भाई, यहाँ किसी का भी दादा कोई अंग्रेज़ी बोलने वाला नहीं था, यहाँ किसी का भी दादा कोई ऐसा नहीं था, बस एक ही थे बाबा साहब, और वही थे जो सुपर कुपर थे, और बाकी सुपर डुपर के अलावा यहाँ कोई कोई नहीं था, बाकी सब पैरों में पड़े हुए थे। इस आईने को दिखाना, और उर्दू में कहते हैं औकात दिखाना। औकात का मतलब होता है एक वक्त होता है और वक्त की जमा, जमा का मतलब प्लूरल, यानी बहुत सारा वक्त दिखाना हो तो उसको औकात बोलते हैं। औकात का मतलब है प्लेंटी ऑफ़ टाइम, मतलब बहुत ज़्यादा समय। तो औकात दिखाना, उनका समय दिखाना कि भाई ये समय था जहाँ से बाबा साहब उठा के लाए, और तेरे को उठा के लाए क्योंकि तुझे जो मिला है मौका वो हमारे दम पर मिला है। तो उसको बताना पोलाइटली कि तेरे के जो पिताजी को नौकरी मिली है, बाबा साहब ने तो मौका दिया है, मगर उस मौके में जो राइट है, जो अधिकार है, जो हिस्सा है, वो मेरे दादा और मेरे पिताजी का भी है। तो वो पूछेगा कि आपके पिताजी का मेरी नौकरी में, मेरे पिताजी की नौकरी में हिस्सा कैसे है, तो उसको पोलाइटली आराम से समझाना कि जब नौकरियों पे अधिकार मिल रहे थे तो वो परसेंटेज के हिसाब से मिल रहे थे। छह करोड़ हमारी आबादी थी, छह करोड़ आबादी के हिसाब से जो हमें बनता था वो चौदह परसेंट जो शेड्यूल cast था और सात परसेंट जो बनता था वो शेड्यूल ट्राइब्स का बनता था। हमारी परसेंटेज जनसंख्या इतनी थी, तो उस जनसंख्या के हिसाब से हमसे ये कह दिया कि भाई आपको इतनी नौकरियाँ मिलेंगी। उस नौकरी में जो पहले पढ़ गया, अब तो बहुत सारे पढ़े लिखे हैं, जो पहले उस समय पढ़ गया, जो उसके लायक हो गया, उसको वो मौका मिल गया, पढ़ने वाले को मौका मिल गया। तो पढ़ने का मौका भी बाबा साहब ने दिया है। तो बाबा साहब की आवाज कहीं पहुँची, कहीं नहीं पहुँची, किसी ने अपनाई, किसी ने नहीं अपनाई, मगर अधिकार सबका है। तेरी इस नौकरी में, तेरी सुपर डुपर नौकरी में, तेरे बच्चों की नौकरी में, तेरे बच्चे जो बड़े बड़े अधिकारी बन गए, तू जो बड़ा अधिकारी बन के फूल रहा है, गुप्पा से गाल लेके फूल रहा है और यहाँ स्टाइल मार रहा है, ये नौकरी तेरे पिताजी लेके नहीं आए, ये नौकरी समाज के हिस्से का हिस्सा है। मौका बाबा साहब ने दिया है, इसलिए इतना ज्यादा मत उड़, थोड़ा जमीन पर है। तो ठीक है कि तूने नौकरी पाई है, पढ़ा है, लिखा है, मगर पढ़ने लिखने के नौकरी के सारे मौके हमारी वजह से, हमारी जनसंख्या के आधार पर, हमारे बाबा साहब के मौके दिलाने की वजह से मिले हैं। तो किसके हुए ये मौके, किसकी हुई ये नौकरी? ये नौकरी और ये मौके समाज के हैं, ये समाज को मिले हैं, ये व्यक्ति विशेष को नहीं मिले हैं। इसीलिए समण संघ बनाना जरूरी पड़ रहा है हमको, क्योंकि समण संघ व्यक्ति विशेष का नहीं है, समण संघ समाज का है। इसलिए जब कोई फायदा समण संघ को होता है तो व्यक्ति को नहीं जाता, समाज को जाता है और समाज को ही जाएगा, ये बात तय है। इसलिए यहाँ व्यक्ति की पूछ नहीं है, व्यक्ति यहाँ काम करते रहे और काम करके भूलते रहे, काम करते रहे, काम करके भूलते रहे, और सबको सारा काम करना पड़ेगा तो वो मौके बचेंगे। तेरे पुत्र और तेरी पुत्री क्लास वन सुपर डुपर अफसर बन गए, मैं लिख के दे के जाता हूँ कि उनके बच्चे इस पोजीशन को प्राप्त नहीं कर सकते, और उनके और जो बच्चे हैं उनको वो पोजीशन भी प्राप्त नहीं होगी जो तेरे दादा को दी। तेरे दादा में और तेरे पड़पोते में वही बात समान आने वाली है जो तेरे दादा में थी। और अगर यकीन नहीं होता है तो टाइमलाइन देख ले, फ्रेम देख ले, ग्राफ देख ले, पढ़ा लिखा आदमी है कि कैसे हम डाउन हो रहे हैं और कैसे हम जमीन में घुस रहे हैं, कैसे हमारे सारे अधिकार चले गए। और तेरे जैसे निकम्मे लोग जो अपने बच्चों को पढ़ा लिखा के और सुपर डुपर अफसर बनाने में लगे रहे, वो एक बार भी नहीं सोचे कि बाबा साहब ने ये अधिकार देते समय कहा था कि पांच परसेंट अपनी पूरी क्षमता का और पूरे अपना जो तूने अचीव किया है समाज से, जो तूने रिसोर्सेज पाए हैं, वो समाज को पे बैक करने हैं। तेरी जिम्मेदारी थी कि तू पांच परसेंट अपना टैलेंट का, टाइम का, पढ़ाई का समाज को देता। तेरी जिम्मेदारी थी, तूने सारा टैलेंट और टाइम अपने बच्चों में लगा दिया। बच्चों में लगा दिया, ऐतराज नहीं है, बच्चों में लगाना चाहिए, मगर बच्चे बच कहाँ रहे हैं?
तो तुझे बेवकूफ़ इतनी तो अकल आनी चाहिए थी कि तू जो सारा टाइम टैलेंट अपने बच्चों को बचाने में लगा रहा है, तेरे बच्चे बच कहाँ रहे हैं? अगर तेरे बच्चे बच नहीं रहे हैं तो तू बड़ा मूर्ख है, तू काय का क्लास वन अफसर है? तू काय का इतना बड़ा सुपर डुपर अफसर है? जब तेरे सारे बच्चों के अधिकार तेरी आँखों के सामने चले गए और तेरे को समझ नहीं है, तू तो पढ़ा लिखा है, तू तो अपने आप को बुद्धिजीवी से, कई बार तो तू बाबा साहब से भी अपने आप को ऊपर को आंकता है। तो ये बात आप जब उनको पोलाइटी आईना साफ़ करके, शीशा साफ़ करके उनको धीरे धीरे बताएँगे, प्यार से बताएँगे, उनकी चाय नाश्ता करके बताएँगे और उनको बताएँगे कि तू ज़मीन में पूरा गड़ जा और कितना ही बड़ा तू अफसर हो और कितनी तोप चला लेना, तेरी तोप में से गोला तो छोड़ गोली बाहर नहीं आनी है, क्योंकि अब लेटरल एंट्री सभी जगह आ गई है। अब पीसीएस क्या और आईएएस क्या तो सुपर और क्लास वन अफसर तो वो तो खत्म हो जाओ और बाकी नौकरियाँ भी तेरे साथ चली गई, तेरे निकम्मेपन की वजह से बाकी नौकरियाँ भी चली गई और प्राइवेट सेक्टर में तुझे कुछ मिलने वाला है नहीं, क्योंकि तू जाति वाला आदमी है और तेरी कोई इंस्टीट्यूट नहीं है और तेरा कुछ ऐसा है नहीं और कुछ दो चार पैसे तूने बढ़ा रखे हैं या पेंशन है तो वो दस पंद्रह साल में निकल लेंगे। और पढ़ाइयाँ भारत के अंदर महँगी कर दी गई हैं और खत्म कर दी गई हैं तो पढ़ाइयाँ है नहीं और पढ़ के आ भी जाओगे तो नौकरी नहीं है। दुकान खोल नहीं सकते क्योंकि दुकान जाति के आधार पर चलती है और खाने का तो पीने का तो कोई काम ही नहीं कर सकते क्योंकि खाने पीने के नाम पे तो अभी आपने देखा होगा कितना आतंकवाद है कि खाने पीने के नाम पे कई लोगों की पिटाइयों की वीडियो आई है तो खाने पीने का नाम क्योंकि जात पे चलेगा तो वो चलेगा नहीं। बाहर जा नहीं सकते और बाहर तो वैसे भी सेचुरेशन हो गया है। बाहर के मुल्कों में इस समय सेचुरेट हो गए हैं, वो भर गए हैं विदेशी लोगों से, इसलिए वहाँ इतनी ना पैसा रहा है और ना वहाँ इतनी डिमांड रही है। तो जाओगे कहाँ? तो करोगे क्या? तो राजनीति में कोई पूछता नहीं, राजनीति में सीटें फुल रहती हैं, वहाँ कोई पूछता नहीं। नौकरी सारी जा चुकी है, डिपार्टमेंट सारे बिक चुके हैं, खेत पहले से ही हमारे पास नहीं है। तो करोगे क्या? तो खाओगे क्या? तो कहाँ के सुपर डुपर अफसर रहोगे और कहाँ अपने बच्चों को? तो इतनी दूरदर्शिता तो होनी चाहिए थी एक बुद्धिजीवी में, एक बड़े अफसर में। और इतना भी अगर दूरदर्शिता नहीं है तो बाबा साहब को दोबारा से पढ़ लो, तो बुद्ध को देख लो, तो साहब Kanshiram को देख लो, तो कबीर साहब साहब को देख लो, तो कितनी दूर दूर की बातें बताई हैं कि अगर इकट्ठे रहोगे तो हर चीज़ पैरों में रहेगी, इकट्ठे रहोगे तो सुखी रहोगे, इकट्ठे रहोगे तो कोई कष्ट नहीं आने वाला, इकट्ठे रहोगे तो जो व्याधि है, जो बीमारी है, वो दूर से दूर भाग जाएगी, पास आएगी नहीं। कितना सिंपल सी बात बता के गए हैं। तो खुद भी नहीं इकट्ठा हुआ, इकट्ठा होने भी नहीं दिया और ऊपर से घुर्रा हो रहा है। ये सारी बातें जगह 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 हमारे पास आ रही हैं। तो इनको बताने के लिए, इनको सिखाने के लिए आपको सब तरह की बातें इस्तेमाल करनी पड़ेंगी और सारी जानकारी आपको देनी पड़ेगी। जब तक आप सारी जानकारी नहीं देंगे और सवाल जवाब नहीं करेंगे और इस काम को नहीं करेंगे, तब तक यहाँ रोष प्रकट करने से या उस रोष पे वाहवाही प्रकट करने से समस्या हल नहीं होने वाली है। समस्या हल तब होगी जब हम बहुत मेहनत करें। समझाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। एक व्यक्ति को एक बात समझाने के लिए कभी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है, कभी बहुत। तो आप ये मान के चलें कि बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और किसी व्यक्ति को स्पोक बनाने के लिए कई कई घंटे लगातार लगातार बोलना पड़ता है। तो एक आदमी बोलेगा पूरे दिन में तो एक स्पोक बनाएगा और अगर दस आदमी बोलेंगे एक घंटा, दो घंटे, तीन घंटे तो दस स्पोक बनाएँगे और सौ आदमी बोलेंगे तो सौ स्पोक बनाएँगे। तो अभी सुविधा बहुत अच्छी है हमारे पास में। सुविधा क्या अच्छी है उसका फ़ायदा उठाइए। एक तो हम बिना आए जाए बात कर सकते हैं, फ़ोन पर बात कर सकते हैं, उसका टाइम लेना जिससे बात करनी है, भाई सुन लो मेरी बात।
तो ये जो समस्या है सारी की सारी, इस समस्या को हमको बहुत पोलाइटली आराम से बैठ बैठ कर लोगों को बताना पड़ेगा। तो फ़ोन उठाएँगे तो फ़ोन उठाकर हम एक घंटे आराम से बात कर सकते हैं और फ़ोन से ज़्यादा अच्छा है कि हम उससे टाइम लेके उसके घर जाएँ, क्योंकि जब घर जाते हैं तो आँख से आँख मिला के बात करते हैं। घर जाते समय एक बात ये हो सकती है कि वो व्यक्ति आपसे औहदे में, जानकारी में बड़ा हो तो पहले वो आपको अपनी सुनाएगा, तो उसकी सुननी पड़ेगी आपको, क्योंकि आप उसके घर गए हैं, चाय नाश्ता कर रहे हैं, अपनी बात भी कहनी है तो सुननी पड़ेगी। और वो सुनाने की कोशिश इसलिए करता है कि वो ये बताना चाहता है कि मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ। तो आप उसे धीरे से पूछें कि भाई सब कुछ जानने के बावजूद भी हमारे सारे अधिकार क्यों चले गए, क्यों हम ऊपर से लेकर नीचे तक आ गए जब आप जैसे लोग सारे जानते हैं। फिर अपनी बात पर धीरे धीरे लेके आए उसे। दूसरा हम काम ये कर सकते हैं कि हम वीडियो बनाना सीखें। ये वीडियो बनाने का काम मैं बहुत सालों से लोगों को बोल रहा हूं कि भाई वीडियो बनाना शुरू कीजिए। वीडियो बनाने का एक बड़ा फ़ायदा है कि एक वीडियो को आप हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार आदमी तक भेज सकते हैं और इसमें पैसा नहीं लगता। अभी मेरा जो लैपटॉप है वो बंद हो गया तो मैंने मोबाइल स्टार्ट कर दिया और मोबाइल पे आपके साथ में आ गया और ये रिकॉर्डिंग चल रही है और इसका वीडियो बना के कल हम भेज देंगे तो सात आठ दस हज़ार आदमी इसको यूट्यूब पे देख लेगा और व्हाट्सएप पे और फेसबुक पे अलग देखेगा। तो बीस हज़ार आदमी तक हम एक दिन में पहुँच जाते हैं। इससे अच्छा हमें अपनी कंसेप्ट को और विचार को भेजने का माध्यम नहीं है। जो लोग इसकी ताकत को नहीं समझ पा रहे हैं, वो नहीं जान रहे हैं कि पूरी दुनिया इसी पे चल रही है और आजकल कंसेप्ट और सारी बातें इसी पे हो रही हैं। इसलिए इस वीडियो को जितनी जल्दी बनाना सीखें, सीखना चाहिए। कुछ लोगों ने सीख ली और अपने अपने चैनल्स खोल के इसको आगे बढ़ाना चाहिए, किसी का इंतज़ार नहीं करना चाहिए। जो लोग फेसबुक पर लाइव आ सकते हैं उनको फेसबुक पर लाइव आना चाहिए, यूट्यूब पर भी लाइव का ऑप्शन है, लाइव आना चाहिए। कुछ लोग जो बोल नहीं सकते हैं वो लिखें, वो लिखकर पोस्ट बनाकर, बड़ी बड़ी पोस्ट बनाकर, छोटी पोस्ट बनाकर समण संघ we the people के नाम से भेजें। जो पोस्ट नहीं बना सकते हैं वो जो कॉपी, जो और लोगों ने पोस्ट बनाई है उसको कॉपी करके आगे भेजें।
जो कॉपी करके आगे नहीं कर सकते हैं, वो व्यक्ति वीडियो को आगे भेजें, पुरानी वीडियो को आगे भेजें, लोगों को जोड़ने के लिंक भेजें, उनको, उनकी खुशामद करें कि भाई आप लोग यहाँ आइए, आकर देखिए, एक बार जुड़िए, अपने सवाल पूछिए, सवाल जवाब पूछिए। ऐसा प्लेटफॉर्म बार बार नहीं बनता। वी द पीपल में जो लोग जुड़े हैं, ये लोग, ये जो काम हो रहा है, ये चमत्कारिक काम है, क्योंकि लोगों को जुड़ना और लोगों का जुड़ना इतना आसान नहीं है। बहुत बड़े बड़े जो राजनीतिक दल और राजनीतिक पार्टियाँ हैं, वो भी जूम पर 260-70 आदमियों को एक साथ नहीं इकट्ठा कर पा रहे हैं, उनकी मीटिंगें फेल हो जाती हैं। आप तो 10 महीने से जुड़े हुए हो, इसका मतलब यह है कि काम बहुत बढ़िया चल रहा है, तो थोड़ा सा मेहनत करनी है। तो एक टारगेट बनाने के कम से कम एक व्यक्ति से एक घंटे, बाबा साहब ने आपको पे बैक टू सोसाइटी करने के लिए 20% यानी कि 5% का हुक्म दिया है। 5% का उनका आदेश है, ऑर्डर है, हुक्म है। उस 5% के आदेश से 24 घंटे में एक घंटे और कुछ मिनट बनते हैं। आप 5% मत दो, खाली एक घंटा बात करो। एक घंटा अगर लग, लोग आप बोलोगे तो एक हफ़्ते में वो आपकी बात से कन्विंस हो जाएगा सात बार से, और वो व्यक्ति वी द पीपल समण संघ बन जाएगा। एक व्यक्ति अगर एक हफ़्ते में एक व्यक्ति को जोड़ेगा तो यहाँ दो सौ सड़सठ लोग हैं, एक हफ़्ते में दो सौ सड़सठ आदमियों को बना सकते हैं। मल्टीपल होने से हम अपने इस अचीवमेंट को, इस काम को, हम टारगेट को, जो हमारा जुड़ने जुड़ने का काम है, उसको हम एक साल से पहले भी पूरा कर सकते हैं। पर कोई ये सोचे कि वहाँ तो दो सौ अड़सठ लोग जुड़े हैं और बहुत बढ़िया काम चल रहा है और हमें जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, हम क्यों फोन करें, लोग वहाँ सुन लेते हैं, जिसको सुनना होगा वो सुन लेंगे। हमारे लोग तो अपने लोगों की हौसला अफजाई करने के लिए उनकी जो पोस्ट आती है, जो उनका कुछ आता है, उसको लाइक और शेयर भी नहीं करते। ये लाइक और शेयर भी काउंट होता है, जितने लाइक शेयर होते हैं उतना ज्यादा वो पोस्ट फॉरवर्ड होके आगे चलती है और वो आगे बढ़ती है। ये सारी चीज सीखनी पड़ेगी। इसके अलावा अगर आपके पास में ना फोन है ना आपके पास में नेट है, तो आप किसी आदमी को कहें कि अगर कोई नेट या कोई सुविधा नहीं है तो मुँह तो है, पैर तो है, तो पैरों से चल के जाए और मुँह से बोले, जाके कहीं बोले, कोई गाँव है, कोई मोहल्ला है, कहीं है, तो जाके वहाँ बात करे, बातचीत करके वहाँ बताए कि ये प्लेटफॉर्म है, ये संघ है, ऐसा ये काम होता है। हर आदमी अपने में खुद मुख्तियार है, खुद मालिक है, उसको अपना खुद काम करना पड़ेगा। ये अत्त दीपो भव की पॉलिसी है, यहाँ कोई किसी को बताने नहीं आने वाला है, तो वो काम कर सकता है। कोई व्यक्ति अगर लिखने में माहिर है तो वो समण संघ के कंसेप्ट को हाथ से लिखे, और फोटो स्टेट की मशीन आजकल ऑफिसों में मिल जाती है। कोई ऑफिस का बंदा पकड़ ले जिसके यहाँ फोटो स्टेट मशीन है, उससे कहे मेरी दस कॉपी करा के ला दे, दस कॉपी करा के ला के वो दस लोगों को बांट दे, वो दस लोगों को दे दे, या हाथ से लिखे और हाथ से लिख के उस कागज की फोटो खींच के उस फोटो को व्हाट्सएप पे भेज दे तो भी काम चलेगा। जिनको व्हाट्सएप पे लिखना नहीं आता है वो कागज पे हाथ से लिखें और फोटो खींचे और भेज दें।
मतलब हमको एक घंटा हर हालत में we the people समण संघ को बाबा साहब के आदेश अनुसार देना पड़ेगा। We the people समण संघ क्या है ये बताना पड़ेगा। समण संघ we the people पैसे नहीं लेता, कभी कभी पब्लिक से पैसे लेगा भी नहीं, मगर पे बैक टू सोसाइटी के तहत में पांच परसेंट आपका जो तन और मन है वो चाहिए। यानी कि आप कोई ना कोई काम एक घंटे करें और एक घंटे तक आपका मन इसमें रहे, ये कंपलसरी है, ये देना पड़ेगा। बाबा साहब ने पैसे के लिए नहीं कहा, बाबा साहब ने सिर्फ इतना कहा था कि आपको अपने रिसोर्सेस का और टाइम का पांच परसेंट देना है। तो रिसोर्सेस यही है जो आप पढ़े हैं, लिखे हैं, जो बोलते हैं, जो बतलाते हैं, वो रिसोर्सेस है। और टाइम यह है कि आप एक घंटे दें। ये नमक हरामी मत करिए बाबा साहब के साथ में कि आप बहाना करके सो जाएं। एक घंटा आपको देना ही देना है हर हालत में। और ये सबसे बढ़िया प्लेटफॉर्म है, क्योंकि इस प्लेटफॉर्म में ये गारंटी है कि आपकी एनर्जी इस बार बेकार नहीं जाने वाली है, क्योंकि इसमें कोई नेता नहीं है, जिंदगी में कभी कोई नेता बनेगा नहीं, इसमें ये राजनीतिक पार्टी में कभी जाएगा नहीं, और ये जिंदगी में कभी भी किसी से पैसे लेगा नहीं, पब्लिक से पैसे नहीं लेगा, ये अपना काम अपने आप चला लेता है। और यहाँ हर व्यक्ति की चलती है, और यहाँ हर व्यक्ति बराबर है, और यहाँ जो नेता है वो संविधान है, और यहाँ जो काम होता है वो कलेक्टिव होता है। एक तारीख को हमारा हाउस लगता है। जो लोग नए हैं वो ये समझ लें कि अगर वो एक्टिव काम करना चाहते हैं तो वो यहाँ चैट बॉक्स में लिखें या बताएं बोलकर, या जिस साथी ने जोड़ा है उसको बताएं, या अपने मुंह से कहें कि मैं यहाँ एक्टिव काम करना चाहता हूँ। एक्टिव काम करने वाले को यहाँ महापुरुषों का प्रवक्ता बोलते हैं। महापुरुषों का प्रवक्ता मतलब अंग्रेजी में स्पोक्स बोलते हैं, वो स्पोक्स होता है। वो एक तारीख को हाउस में बैठ सकता है। कल हाउस लगा था, चार घंटे लगातार यहाँ माथा पच्ची होती रही, कुछ नियम बनते हैं, कुछ नियमों पर तर्क वितर्क होते हैं, सारी बातें पूरे पूरे हाउस के सामने रखी जाती हैं और वहां खूब सारे लोग बहस को सुनते हैं, मगर सुनते वही हैं जो महापुरुषों के प्रवक्ता हैं और जिनको स्पोक्स बोलते हैं। और महापुर-, महापुरुषों का प्रवक्ता बनने की कोई फीस नहीं है, कोई पर्ची नहीं है। यहाँ कभी कोई चंदे धंधा होता नहीं और जिंदगी में कभी किसी को पर्ची लेके भेजा जाएगा नहीं। कोई व्यक्ति समण संघ या वी the people के नाम से पैसा मांगे तो आप उसके कान पर दो मारकर एफ आई आर करा सकते हैं। वो व्यक्ति झूठा है और फ्रॉड है। समण संघ में ना कभी जिंदगी में पर्ची कटेगी और ना ही कभी चंदा कटेगा। ये बात पूरी तरह से तय है, क्योंकि पहले कभी ऐसा नहीं होता था। तो समण संघ जो बनाया है वो समण संघ बनाया है हमारे महापुरुषों के माँ बाप ने। बुद्ध हमारे महापुरुष थे, मगर उनके माँ बाप के माँ बाप के माँ बाप कोई रहे होंगे, उन्होंने समण संघ चालू किया है, उनकी वजह से समण संघ बना है। और ये वही समण संघ है और ये पहले बड़ा कामयाब रहा और ये अभी भी कामयाब रहेगा। इसलिए जितने भी व्यक्ति हैं जो यहाँ सुन रहे हैं, जो ते-, दो सौ तिहत्तर व्यक्ति हैं, वो सभी के सभी इस बात की कमर कस लें कि हमको पे बैक टू संघ करना है, पे बैक टू बाबा साहब करना है, पे बैक टू सोसाइटी करना है, पर पे बैक टू संगठन नहीं करना है, क्योंकि संगठन तो उनतीस लाख हैं, आप किस किस को दोगे। और बाबा साहब ने संगठन को पे बैक करने के लिए नहीं कहा है, उन्होंने पे बैक टू सोसाइटी कहा है। और सोसाइटी का मतलब है जहां पूरा समाज होता है, संघ होता है, और पूरा समाज और संघ आज की डेट में भारत में यही है, क्योंकि ये संघ उसी तरह से चलता है जिस तरह से बाबा साहब ने भगवान बुद्ध का संग लेके और भारत गणराज्य संघ बनाया, ठीक वही संघ ये पूरा पूरा पुराना बना हुआ है। हमने तो सिर्फ़ इसमें अपनी एंट्री डाली है, हम तो इसमें जुड़ गए हैं और काम करना शुरू किया है और जैसे जैसे इसमें काम चल रहा है वैसे वैसे इसमें बहुत तेज़ी से लोग जुड़ रहे हैं। दो अप्रैल को नागपुर में लोग इकट्ठे हो रहे हैं, सात सौ, आठ सौ। दिल्ली से सौ लोग जा रहे हैं, कुछ हवाई जहाज़ से जा रहे हैं, कुछ ट्रेन से जा रहे हैं। नागपुर हमारी राजधानी है, जो लोग जाना चाहते हैं वो रिजर्वेशन करा लें, वहाँ चले जाएँ। पंद्रह मई को दिल्ली में बहुत बड़ी सभा है, मगर स्पोक्स की है, प्रवक्ताओं की है, तो जो प्रवक्ता बनना चाहे वो प्रवक्ता बने, उसमें आए, उस मीटिंग में आए। 26 जून को डॉक्टर्स की और पैरामेडिकल की मीटिंग है, जो डॉक्टर या पैरामेडिकल सर्विसेज़ में है वो डॉक्टर की दूसरी इंटरनेशनल मीटिंग है, वहाँ पर जाएँ। छब्बीस छब्बीस जून को वहाँ पर मीटिंग है। तेरह तारीख जो तेरह मार्च आ रही है, पंजाब में मीटिंग है और हरियाणा में मीटिंग है। छह जो तारीख आ रही है, छह तारीख को रेवाड़ी में मीटिंग है और बीस तारीख को चंडीगढ़ में, वो थोड़ी छोटी मीटिंग है, सारे लोग उसमें नहीं आ रहे, कुछ स्पोक आठ दस वहाँ इकट्ठे होंगे। और सत्ताईस तारीख को गढ़ में मीटिंग है, जो हापुड़ का गढ़ है उसका शेड्यूल आने वाला है। लगातार मीटिंगें चल रही हैं, जुलाई में, जून में, अगस्त में बहुत मीटिंगें चल रही हैं और छोटी छोटी मीटिंग तो बहुत चली। ये तो मैंने आपको वो मीटिंग बताई है, सत्रह अप्रैल की मीटिंग हापुड़ में होने, उसमें लखनऊ में होने वाली है, जो बड़ी मीटिंग है। तो बड़ी बड़ी मीटिंग का मैंने आपको नाम बताया है, छोटी छोटी मीटिंग तो डेली बहुत चल रही है। आप अगर चाहते हैं कि हमारे अधिकार बचें और हमारे बच्चों को वही ज़िंदगी मौज की मिले जो उनको मिल रही है और जिन बच्चों को अभी तक नहीं मिली है उनको भी मिले और हमारा एक अधिकार रहे, तो हमको जुड़ना पड़ेगा और जुड़ने और जोड़ने के लिए हमको मिलना पड़ेगा। इसके अलावा हमारे पास में कोई रास्ता और है नहीं। अगर कोई और रास्ता होता या कोई और रास्ता है तो उसका welcome है, मगर बिना जुड़े और बिना जुड़े दुनिया का कोई काम होता नहीं है। इसलिए संघ में जुड़ना है और जोड़ना है, जिद्द जुड़ने की है। जो जुड़े हैं वो जीते हैं, जो नहीं जुड़े हैं वो मारे गए हैं। आज भी दुनिया के पटल पे आप देख सकते हैं कि जो अलग थलग पड़ गए हैं वो पिट रहे हैं और जो साथ हैं वो मौज कर रहे हैं, उनके बच्चे मौज कर रहे हैं। बस उसी प्राचीन सिद्धांत को संघ शक्ति वाले को आजमाते हुए हमें हर हालत में जुड़ना है। जिद्द है जुड़ने की, जुड़ेंगे, जीतेंगे। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.